Hello everyone, I am Raveena, welcome to my channel Rayveena's Desk. आप सभी को नवरात्रि चल रही है तो हैप्पी नवरात्रि। और आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ साबूदाना खीर बनाने की रेसिपी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने साबूदाने लिए हैं। तो ये देखिए इस तरह के बारीक वाले साबूदाने मैंने खीर बनाने के लिए यूज़ किए हैं। आप मीडियम साइज़ के भी ले सकते हैं। मैंने जब ऑर्डर किया था तो मुझे ये बारीक वाले साबूदाने आ गए थे, तो मैंने इसी से खीर बनाई है और ये बहुत टेस्टी भी बनी है। इससे खीर में कोई डिफरेंस नहीं आया है। तो हमें यहाँ पर इस तरह से मुट्ठी के नाप से मैंने यहाँ पर दो तीन मुट्ठी के बीच में ढाई मुट्ठी जितने साबूदाने लिए हैं। और टेबल स्पून से अगर मैं आपको बताऊं तो तीन से चार टेबल स्पून साबूदाने हैं। तो साबूदाने को हमें तीन से चार बार बहुत अच्छे से धोना है। साबूदाने को धोना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि इसके अंदर स्टार्च होता है और अगर आप उस स्टार्च को नहीं निकालेंगे तो आपके साबूदाने जो हैं जैसे दूध में उबलेंगे तो उसमें बहुत ज़्यादा चिपचिपापन आ जाएगा, कढ़ाई में चिपक सकती है खीर और टेस्टी भी नहीं लगती है। तो अच्छे से इसे मैंने धो लिया है और अब इसमें पानी डाल करके हमें इसे दो से तीन घंटे के लिए भीगने देना है। तो एकदम लेवल में पानी डाला है, बहुत ज़्यादा पानी नहीं डाला है। तो देखिए दो से तीन घंटे तो हो गए हैं मेरे साबूदाने को भिगोए हुए और ये देखिए इस तरह से थोड़े सॉफ्ट हो गए हैं। आप इस तरह से दबा करके चेक कर सकते हैं, बिल्कुल सॉफ्ट हो गए हैं। तो अब हमें क्या करना है कि कढ़ाई के अंदर एक टीस्पून मैंने घी डाला है और घी में डालने के बाद हमें साबूदाने को सेकना है। बहुत ज़्यादा देर नहीं सेकना है, लगभग आधा मिनट या एक मिनट तक आप इसे सेक लें। इससे क्या होगा कि साबूदाने जो हैं घी में कोट हो जाएंगे अच्छे से और खीर का टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा घी डलने से। और साथ ही में आपके साबूदाने जो हैं वो कढ़ाई में चिपकेंगे नहीं क्योंकि कढ़ाई में घी लग जाएगा अच्छे से और साबूदानों पे भी घी होगा तो वो ऊपर उठ कर के आ जाएंगे दूध के अंदर, तो कढ़ाई में बैठेंगे नहीं, वो हल्के हो जाएंगे थोड़े से। तो ये देखिए अच्छे से मैंने इससे हो गया है। अब हम इसमें डाल देंगे एक लीटर उबला हुआ दूध। तो दूध को हम मैंने साइड में उबाल रही थी दूसरी तरफ गैस पर, उसके बाद इसमें डाला है। साबूदाने की खीर हो या कोई भी खीर हो, हमेशा दूध उसमें उबला हुआ ही डालना चाहिए, उससे खीर सही बनती है, परफेक्ट बनती है। तो बस अब इसमें दूध डालने के बाद इसे बस आपको चलाते रहना है कुछ कुछ देर में और ये उबलती रहेगी और गाढ़ी होती रहेगी। तो आप कैसी कंसिस्टेंसी की खीर खाना पसंद करते हैं वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको बहुत ज़्यादा गाढ़ी rabdi जैसी खीर चाहिए या मीडियम थिक कंसिस्टेंसी की चाहिए, तो उस हिसाब से आप इसे उबाल लें। और इसमें थोड़े से मैंने केसर डाल दिए हैं। आप केसर को दूध में भिगो के लास्ट में भी डाल सकते हैं, पहले भी डाल सकते हैं। केसर डाल देंगे तो उससे अच्छा कलर आएगा, इसके अंदर खुशबू भी आएगी और एक फ्लेवर भी देगा केसर हमें। इलायची पाउडर भी इसके अंदर आप डाल सकते हैं। तो अगर आप यहाँ पर चाहें तो साबूदाने को पानी में जैसे भिगोया था हमने, उसकी जगह दूध में भी भिगो सकते हैं। तो कैसे भी आप भिगो करके, लेकिन भिगोना बहुत ज़रूरी है। भिगोने से आपके जो साबूदाने हैं वो थोड़े खुले खुले हो जाते हैं और अच्छी kheer बनती है। और उसमें से स्टार्च निकालना भी बहुत ज़रूरी है, नहीं तो kheer जो है वो सही नहीं बनेगी। तो देखिए kheer को उबलते हुए काफ़ी देर हो गई है, लगभग आधा घंटा हो गया है और ये इस तरह की गाढ़ी हो गई है। अगर इसे और ज़्यादा अगर आप गाढ़ा चाहें तो कर सकते हैं। ये देखिए इस तरह से दबा करके आप साबूदाने को देखें तो साबूदाने का कलर जो है वो थोड़ा ट्रांसपेरेंट सा हो गया है। ये साबूदाने की पहचान है कि साबूदाने हमारे कुक हो गए हैं। बहुत जल्दी बन जाती है साबूदाने की खीर बनाने में, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो बस इसे थोड़ी देर और हम चलाएंगे, थोड़ा सा इसे और मैं गाढ़ा करूंगी। ये देखिए इतना गाढ़ा इसका टेक्सचर हो गया है। अगर अब इसे और ज़्यादा गाढ़ा करेंगे तो क्या होगा कि जब आप इसे ठंडी अगर खाएंगे तो बहुत ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी kheer. इसमें मैंने यहाँ पर चीनी डाल दी है, तो मिठास जितनी आपको चाहिए उस हिसाब से आप चीनी डाल दें। तो मैंने यहाँ तीन से चार टेबल स्पून जितनी चीनी डाली है और चीनी को अच्छे से घुलने दें। चीनी घुलने के बाद एक दो बॉईल आएंगे, उसके बाद आप इसे गैस बंद कर सकते हैं। तो ये आपकी rabdi जैसी kheer जो है वो साबूदाने की बनके तैयार हो गई है। अभी ये गर्म है, जैसे जैसे ये ठंडी होगी और गाढ़ी होती जाएगी। तो मैंने इसे और ज़्यादा नहीं उबाला है, आप चाहें तो इसे और ज़्यादा उबाल करके एकदम गाढ़ी बना सकते हैं। तो ये देखिए kheer बनके तैयार हो गई है। इसे सर्व कर लेते हैं हम। तो सर्व करने के लिए यहाँ पर मैं इस तरह के बोल का यूज़ कर रही हूँ और आप इस पर ड्राई फ्रूट्स डालें। मैंने अभी डाले नहीं हैं, मैं गार्निशिंग में डालने वाली हूँ। तो ड्राई फ्रूट्स जो है वो भी मैंने थोड़े से घी में पहले फ्राई कर लिए थे, हल्के से रोस्ट कर लिए थे, उसके बाद डाले हैं। उससे इसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है ड्राई फ्रूट्स के अंदर। तो kheer बनके तैयार हो गई है, ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे फीडबैक में बताइएगा कि आपको kheer कैसी लगी। तो फिर मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए take care and thanks for watching.